नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, अभी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड आपके सवालों का जवाब देने के लिए बहुत ज़्यादा एक्टिव है। अभी आप देख सकते हो जो 28 जनवरी 2022 को एक नोटिस आया है एफएक्यू जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस के रिगार्डिंग बार बार फ्रीक्वेंटली आस्क्ड जो क्वेश्चंस रहते हैं उनका रेलवे ने रिप्लाई दिया है। काफ़ी यहाँ पर 10 के आसपास सवाल हैं जो कि रेलवे ने आपको रिप्लाई दिया है। तो ये सभी जो इंपॉर्टेंट आपके लिए जो रहने वाले हैं क्वेश्चन जो आप बार बार रेलवे से पूछते हो उनका रेलवे का ऑफिशियल जवाब जाने उससे पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो लास्ट यहाँ पर 28 से 31 जनवरी तक ये ऑफर है, इसका लाभ उठा देना आप टेक्स्ट बुक पर। इसमें आपके एक फरवरी से प्राइस हाइक होने वाला है, जो अभी आपके डिस्काउंटेड डील के बाद जो पास तीन सौ उनतालीस में मिल रहा है यही पास तीन सौ उनसठ में होने वाला है। तो अभी इस अपॉर्चुनिटी के लाभ के तहत आप निसान मैग्नाइट जैसी कार भी जीत सकती हो यदि आपका लक अच्छा हुआ। ऑफर में आपको 12 के बजाय 18 मंथ की वैलिडिटी मिल रही है और टीटीजी के Coupon Code यूज़ करने पर एक्स्ट्रा फिफ्टी नाइन रुपये का और डिस्काउंट मिल जाएगा। ये टेक्स्ट बुक ऐप और वेबसाइट पर तीन दिन के लिए लिमिटेड टाइम के लिए डील है, जो सेम एग्जाम पैटर्न और डैशबोर्ड पर आधारित यहाँ पर mock test रहते हैं। स्पेशल ग्रुप डी और NTPC वाले छात्र डेली एक mock test जरूर लगेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, क्लिक करके आप चेक कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पर कंटिन्यू कर लेते हैं, देख लेते हैं ये जो सभी आपके क्वेश्चंस हैं रेलवे ने इसका ऑफिशियल रिप्लाई दिया है। तो एक तो इन्होंने बेसिक बता दिया व्हाट इज़ RRB, जिनको पता नहीं है, काफ़ी बार अभी मीडिया में छाया हुआ मुद्दा, तो RRB क्या है ये बताया तो ईजी रहेगा। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड RRB बोले तो जो कि काम करती है functions under the ministry of railway के अंतर्गत आती है। तो इसका आपको क्या ही पता है, वैसे इन्होंने बता दिया कि टोटल 21 RRB हैं और इस प्रत्येक RRB में चेयरमैन है, मेंबर सेक्रेटरी है, असिस्टेंट सेक्रेटरी है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं। नेक्स्ट देखिए recruitment done earlier by RRB. RRB ने और कौन सी भर्ती प्रक्रियाएं यहाँ पर आयोजित की हैं, तो यहाँ पर बताया है कि RRB have notified दो लाख तिरासी हज़ार सात सौ सैंतालीस जो रिक्तियाँ हैं वो 2018 से इनके द्वारा विज्ञापन जारी किया गया है, जिसमें से एक पॉइंट बत्तीस लाख कैंडिडेट को अपॉइंटमेंट मिल चुका है और बाकी जो रिक्रूटमेंट है रिमेनिंग वैकेंसी की वो अंडर प्रोसेस है। RRB have conducted CBT for about four crore candidate अब तक लास्ट थ्री और हाफ ईयर में चार करोड़ कैंडिडेट का इन्होंने सीबीटी आयोजित किया है कोविड के बावजूद। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर सवाल है why recruitment is conducted with two stage computer based test है। सीबीटी के आधार पर रिक्रूटमेंट, इसमें भी दो स्टेज कंप्यूटर आधारित रिक्रूटमेंट है, वो क्यों आयोजित की जाती है, क्यों ना केवल एक ही स्टेज पर सीबीटी हो। तो इन्होंने रिप्लाई दिया है in case the number of candidates who have applied against the notification are large in number and are more than one crore then it is advisable to conduct CBT in two stage. जहां पर एक करोड़ से अधिक कैंडिडेट ने अप्लाई किया है वहां पर एडवाइस किया जाता है कि दो स्टेज सीबीटी प्रक्रिया हो। प्रथम स्टेज में स्क्रीनिंग है, कैंडिडेट को छांटा जाएगा और सेकंड स्टेज में यहाँ पर लिमिटेड कैंडिडेट के लिए ये रहेगा, जो कि नॉर्मलाइजेशन का आपको प्रभाव जितनी ज़्यादा शिफ्ट होगी नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता है, जिसमें काफ़ी कैंडिडेट को काफ़ी ज़्यादा नंबर मिल जाते हैं। तो इसी प्रक्रिया को नॉर्मलाइजेशन में इस तरह के नंबर इंक्रीज हो रहे हैं, इसको लिमिट करने के लिए यहाँ पर ये इन्वॉल्व किया गया है सेकेंड स्टेज सीबीटी, जिसमें प्रथम स्टेज सीबीटी में काफ़ी कैंडिडेट हैं उनको बाहर कर दिया जाता है और जो और एक तरीके से मेरिटियस कैंडिडेट हैं उन्हीं को लेकर सेकेंड स्टेज सीबीटी कराया जाता है ताकि नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट कम से कम पड़े। तो इसीलिए यहाँ पर दो बार कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। अगला सवाल लिखिएगा, what is the basis of shortlisting candidate for second stage CBT. तो सेकंड स्टेज में किस प्रकार कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया जाता है कि यही कैंडिडेट है वो सेकंड स्टेज सीबीटी का एग्जाम देंगे, क्या आधार है? तो इन्होंने वो आंसर बताया कि as per railway recruitment board manual of 2015, 2015 का जो इनका मैनुअल है RRB का, उसमें प्रावधान था 10 गुना कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे सीबीटी फर्स्ट के स्कोर के बेसिस पर सीबीटी टू के लिए, जो कि non technical popular category NTPC के लिए था प्रावधान। तो this is to ensure that the number is limited to the, वो सेम कारण बताया नॉर्मलाइजेशन का। फिर इन्होंने बताया जो इनिशियल हो स्क्रीनिंग हो जाए फर्स्ट स्टेज में, और जो पहले शुरुआत में 10 गुना कैंडिडेट पास किए जाते थे, और इसमें ये अप्लाई भी किया गया है 2010 वाली जो रिक्रूटमेंट है ग्रेजुएट और 10+2 में, उसमें 10 गुना कैंडिडेट ही बुलाए गए थे। हालांकि 2015 वाली जो NTPC सेकंड स्टेज सीबीटी हुआ है इसमें 15 गुना कैंडिडेट यहाँ पर बुलाए गए हैं। और फिर यहाँ पर अब की बार जो 20 गुना है ये आप देख लीजिएगा, how many candidates are shortlisted for second stage CBT for NTPC exam. अभी वाला NTPC exam जो CEN zero one two thousand nineteen है, इसमें first stage CBT has been made common for graduate and ten plus two pass candidate हैं, इन दोनों के लिए कॉमन है। It has been prescribed in the C N that candidate 20 times the notified vacancies के 20 गुना कैंडिडेट को यहाँ पर बुलाने का जो प्रावधान आपकी विज्ञप्ति में दे रखा था, और ये जो सेकेंड स्टेज के लिए बुलाए जाने हैं। और इसमें इन्होंने बताया कि ताकि जो प्राप्त कैंडिडेट हैं वो सीबीटी टू के लिए रहें और उनको सभी को अपॉर्चुनिटी मिले, फर्स्ट स्टेज वाले कैंडिडेट ऐसे ही 20 गुना पास किए जाते हैं। तो ये आपकी फर्स्ट स्टेज सीबीटी में स्क्रीनिंग होने के बाद प्राप्त कैंडिडेट मिले, इसलिए 20 गुना यहाँ पर कैंडिडेट पास किए जाने हैं 2019 वाली NTPC वैकेंसी में। फिर इन्होंने जो सेम सवाल कुछ रिपीट किए हैं जो इससे पहले भी ये रेलवे आंसर कर चुका है। Short listing should be done for seven lakh candidate not seven lakh roll number short list नहीं करने हैं। 7 लाख कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट के लिए जो सवाल आ रहा है उसका रेलवे ने रिप्लाई देखिएगा। नो वेयर वाज it mentions, कहीं पर भी ऐसा उल्लेख नहीं है कि 7 लाख एक अलग सी यूनिक डिस्टिंक्ट कैंडिडेट पास किए जाएंगे, ऐसा विज्ञप्ति में कहीं भी उल्लेख नहीं है। और सेकेंड स्टेज सीबीटी के लिए 7 लाख यूनिक कैंडिडेट का उल्लेख नहीं इन्होंने बताया। Since second stage consist of CBT of 5 different level, जो सेम बार बार ये बता रहे हैं कि 5 अलग अलग लेवल है डिफिकल्टी के लेवल पर, तो बहुत से कैंडिडेट हैं एक से ज़्यादा लेवल में हो रहे हैं, तो यहाँ पर 7 लाख रोल नंबर हमने ज़रूर सेलेक्ट किए हैं और काफ़ी कैंडिडेट है वो एक से ज़्यादा लेवल में, एक से ज़्यादा लिस्ट में भी नाम आ रहा है। नेक्स्ट देखिएगा, RRB have shortlisted candidate only four to five time of notified vacancy, जो आपका सवाल था कि बहुत से कैंडिडेट 4 से 5 लेवल में हो रहे हैं तो 20 का भाग देंगे तो आप कहेंगे 4 से 5 गुना कैंडिडेट यहाँ पर वैकेंसी के बुलाए गए हैं। तो इन्होंने कहा कि लेवल वाइज हमने ज़रूर 20 गुना रोल नंबर बुलाए हैं, जो कि अलग अलग पोस्टें थी, ये आपकी पैरा तेरह में भी बार बार इन्होंने बता रखा है कि यहाँ पर सात लाख पाँच हज़ार चार सौ छियालीस रोल नंबर है, जो कि ट्वेंटी टाइम रोल नंबर है वैकेंसी की पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी की। Ten candidate use to fight for one post है। अमूमन क्या होता है, दस कैंडिडेट एक पोस्ट के लिए फाइट करते हैं। अभी जो स्टूडेंट सवाल कर रहे हैं कि one candidate will fight for ten post, अभी क्या स्थिति है, ये स्टूडेंट बता रहे हैं कि एक कैंडिडेट के सामने दस पोस्ट हैं। तो रेलवे बता रहे हैं कि फाइनली जो पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी डिस्टिंक्ट कैंडिडेट हैं यही सिलेक्ट किए जाएंगे, बिल्कुल अलग कैंडिडेट हैं, एक कैंडिडेट अलग अलग पोस्ट के लिए सिलेक्ट नहीं होगा, केवल एक पोस्ट के लिए एक कैंडिडेट को ही अपॉइंट किया जाएगा। Graduate candidate are getting undue benefit of becoming eligible for both graduate and ten plus two level post. Had there been different notification for graduate and ten plus two level post as used to be done earlier, they would have to succeed in two different exam है। तो यहाँ पर बता रहे हैं स्टूडेंट कि ग्रेजुएट कैंडिडेट को अनड्यू बेनिफिट मिल रहा है, अनुचित लाभ मिल रहा है, जो कि ग्रेजुएट के लिए भी एलिजिबल हो रहा है टेन प्लस टू लेवल की पोस्ट के लिए। तो स्टूडेंट बोल रहे हैं कि इनको अलग से विज्ञप्ति इसकी जारी करनी चाहिए। तो ये बता रहे हैं the integration of recruitment for graduate and ten plus two level post have been done to save time, energy, effort which has been proved useful during COVID nineteen pandemic. तो कितना एफर्ट लगता है RRB एग्जाम अलग अलग कंडक्ट कराएं, इससे अच्छा दोनों का एक एग्जाम इन्होंने ले लिया, ये इनका आंसर है। और इससे कोविड नाइन्टीन से भी काफ़ी इफेक्ट पड़ता था। Also standard of CBT first, और हालांकि इन्होंने बताया है कि जो सीबीटी फर्स्ट का लेवल है वो टेन प्लस टू स्तर का भी है, ताकि जो टेन प्लस टू वाले कैंडिडेट हैं इनको ज़्यादा डिसएडवांटेज ना हो। It is only in CBT two that standard will be different across level, और सीबीटी टू में बाकायदा यहाँ पर सभी लेवल के लिए अलग अलग डिफिकल्टी लेवल होने वाला है। अगला सवाल देखिएगा, what has railway done for protesting candidate against NTPC results की, जो रिजल्ट से नाखुश कैंडिडेट है वो प्रोटेस्ट किए हैं, तो रेलवे का यहाँ पर क्या स्टेप है, तो आप देखिएगा RRB have postpone the second stage CBT. आपको पता है NTPC सेकेंड स्टेज सीबीटी को स्थगित किया है, साथ ही साथ जो फर्स्ट स्टेज सीबीटी है लेवल वन यानी ग्रुप डी का, उसको भी पोस्टपोन किया इन्होंने। ये हायर पावर कमेटी, ये सभी को पता है, ये कमेटी का गठन किया गया है, जो कि कैंडिडेट यहाँ पर अपने कंसर्न्स हैं वो राइज कर सकते हैं। सो, यहाँ पर इन्होंने जो कट ऑफ डेट वगैरह बता दिया है कि how can student lodge their grievance to committee है, तो ये डायरेक्ट इस वेबसाइट से आप रीच करके हैं अपने कंसर्न्स दायर कर सकते हो। साथ ही साथ वो यहाँ पर मेल भी कर सकते हैं। और इनकी जो कट ऑफ डेट यहाँ पर बताएं कब तक स्टूडेंट अपना सजेशन भेज सकते हैं, तो इनको तीन वीक का समय दिया है, सोलह फेब लास्ट है। और आरआरबी फिर यहाँ पर सवाल देखिएगा, what is the timeline for the committee to address the grievance है, कमेटी के लिए क्या टाइमलाइन है जो अपने रिकमेंडेशन भेजेगी। The committee after examining these concern जो स्टूडेंट ने भेजे हैं, और फिर चार मार्च को उनकी जो रिकमेंडेशन है वो तैयार हो जाएगा, इनका चार मार्च को रिपोर्ट तैयार होगी। Why has there been delay in recruitment process में जो इतना ज़्यादा डिले दो हज़ार उन्नीस से बाईस तक का सफ़र कैसे इतना लग गया। The recruitment process has got delayed, इन्होंने कारण बताया है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का।
मार्च 2020 से ये कोविड नाइन्टीन है और वेरियस रेस्ट्रिक्शन इम्पोज किए गए हैं अलग अलग राज्यों में, अलग अलग यहाँ पर प्रतिबंध थे कोविड नाइन्टीन के कारण, जो आप कह सकते हो सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह है। तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए बहुत ज़्यादा समय लग गया, बहुत ज़्यादा शिफ्ट हो गई, मतलब अलग अलग दिन लग गया। काफ़ी कैंडिडेट पहले RRB के द्वारा तीन एक दिन में तीन तीन शिफ्ट लिए जाते थे, अभी यहाँ पर एक शिफ्ट में काफ़ी कम कैंडिडेट को बुलाया गया है। यहाँ पर ध्यान में रखा गया है सोशल डिस्टेंसिंग को। इसी कारण क्या है कि हमको 133 शिफ्ट आयोजित की गई है फर्स्ट स्टेज सीबीटी में और काफ़ी समय भी लग गया है कोविड नाइन्टीन का। इन्होंने यहाँ पर कारण बताया है इस रिक्रूटमेंट प्रोसेस का डिले होने का। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सवाल जो स्टूडेंट ने बार बार फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन हैं, इनका रेलवे ने क्या रिप्लाई दिया है आपने देख लिया है। तो अभी आप कह सकते हो रेलवे बार बार नोटिस पे नोटिस जारी कर रहा है ताकि स्टूडेंट की जो भी कंसर्न्स है, अभी काफ़ी एक्टिव हो चुका है रेलवे। अभी तक आपने अपने कंसर्न्स ग्रीवियंस रेज नहीं किए हैं, वेबसाइट पर जाकर डायरेक्टली यहाँ पर रेज कर सकते हो। टेलीग्राम पर मैंने लिंक वगैरह अवेलेबल करा दी है, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। और बाकी जो भी कैंडिडेट हैं टेक्स्ट बुक से टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी आपके लिए ये लास्ट तीन लिमिटेड दिन है जिसमें काफ़ी अच्छी खासी डील मिल रही है आपको। बारह की बजाय अट्ठारह मंथ का पास है। कोई एक चुनिंदा कैंडिडेट जो जिसका लक अच्छा रहेगा, ड्रॉ निकलेगा, उसमें निसान मैग्नाइट वो कार भी जीत सकता है। जैसे कि प्रीवियस एक इसमें और था ऑफर जिसमें ये जो कैंडिडेट हैं अजय सिंह मीणा, इन्होंने इस ऑफर के तहत ये निसान मैग्नाइट जीती थी और अभी इसके बाद इसकी प्राइस भी बढ़ने वाली है, तीन सौ उनसठ होने वाली है। अभी तीन सौ उनतालीस में टी टी जी के Coupon Code से ये आप mock test सीरीज बाई कर सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। मिलते हैं ऐसे किसी नए अपडेट के साथ। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।